Ragnarok के एपिसोड में गाइज हमें हर एपिसोड के अंदर इस उटूल फैमिली के बारे में बहुत सारी चीजें बताई जा रही है कि ये कोई नॉर्मल फैमिली तो बिल्कुल भी नहीं है, कोई गॉड, हीरोज, जायंट या फिर मॉन्स्टर हो सकते हैं। तो आखिर ये कौन है ये सब हमें बताया जाने वाला है। इसोल्डा जिसकी डेथ हो गई है, मैग्ना जिसके पास में अच्छी खासी पावर्स आ गई है और वो अपनी फ्रेंड की डेथ के बारे में जानना चाहता है। और लास्ट सीन यहाँ पे खत्म हुआ था कि मैग्ना के घर में चोरी हुई थी। इसी कंटिन्यूटी के साथ में एपिसोड नंबर थर्ड की शुरुआत होती है, जहाँ एपिसोड की स्टार्टिंग में दोनों भाई यानी कि मैग्ना और लॉरेट ने मिलके एक आदमी को पकड़ लिया था जो कि नशेड़ी था और उसे एक्सेप्ट करवा रहे थे कि तूने चोरी की थी। लॉरेट ने बस ये एक अंदाजा लगाया था क्योंकि आइसोल्ड के फ्यूनरल के अंदर पूरा शहर आया था और सिर्फ यही आदमी नहीं आया था। लॉरेट के समझाने पे तो यह आदमी एक्सेप्ट नहीं करता कि उसने चोरी की, लेकिन जैसे ही मैग्ना उसे धक्का देता है तो यह आदमी बुरी तरीके से डर जाता है और कहता है कि तुम लोगों का घर का दरवाजा पहले से ही खुला था और मैंने उसमें चोरी नहीं की है। लॉरेट कहता है कि मेरे हेडफोन्स तूने चुराए ना। तभी आदमी कहता है कि ठीक है यार, उसके पीछे तुम किसी को इतना मारोगे क्या, दरवाजा पहले से ही खुला था और सारी चीजें पहले से ही बिखरी थी। मैग्ना कहता है कि क्या तुमने किसी को देखा था? तो यह आदमी बताता है कि हाँ, एक बड़ी सी गाड़ी खड़ी थी और उसके अंदर बहुत अजीब सा कुत्ता था जिसकी आंखें बहुत अजीब थी। मैग्ना समझ जाता है कि ये काम और किसी का नहीं बल्कि विडार का है। जिसके बाद सीन या मैग्ना के ऊपर शिफ्ट हो जाता है जो कि अपने स्कूल के थेरेपिस्ट के पास बैठा था। वो थेरेपिस्ट मैग्ना से बात करने की कोशिश करता है कि जब से वो शहर के अंदर आया है तो उसे क्या फील हो रहा है और अभी उसे क्या लग रहा है, क्या वो सही फील कर पा रहा है पढ़ाई के लिए या नहीं कर पा रहा है। मैग्ना बताने लगता है सारी चीजें आइसोल के बारे में कि वो उसकी फ्रेंड थी लेकिन उसकी डेथ बिल्कुल भी कॉमन नहीं थी, उसकी डेथ के अंदर कोई तो मिस्ट्री छुपी है और पुलिस वाले अच्छे से इन्वेस्टिगेट नहीं कर रहे हैं। साथ ही में उसे ये भी पता चल गया है कि उसके घर में जो कल रात चोरी हुई थी उसके पीछे कौन है और अब शायद उसे इन चीजों का पता लगाना पड़ेगा क्योंकि पुलिस वाले तो उसकी हेल्प नहीं कर रहे हैं। जैसे ही ये साइकाइट्रिस्ट रूम से बाहर आता है तभी यहाँ पे स्कूल की प्रिंसिपल यानी कि रैन उसे पकड़ लेती है। अब हालांकि वो एक स्टाफ था तो रैन उसे पूछने लगती है कि आखिर मैग्ना की तबीयत कैसी है। पहले तो थेरेपिस्ट मना कर देता है कि ये कॉन्फिडेंशियल बात है और मैं आपको नहीं बता सकता। तो रैन उसे थोड़ा सा ब्लैकमेल करती है कि अगर तुम मुझे नहीं बताओगे तो मुझे पता नहीं चलेगा कि मैग्ना को मैं इस कॉलेज में रखूं या नहीं रखूं, क्योंकि हमारे लिए वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर उसे कोई ज्यादा सीरियस प्रॉब्लम है तो हो सकता है मुझे उसे स्कूल से छुट्टी देनी पड़ेगी। इस चक्कर में इस थेरेपिस्ट को सब कुछ बताना पड़ता है कि मैग्ना को पता चला था कि शायद आइसोल की डेथ नॉर्मल नहीं है और अब वो उसके लिए खुद डीप इन्वेस्टिगेशन करना चाहता है और उसके घर पे शायद कल रात को चोरी हुई है और उसका जिम्मेदार वो आपके हस्बैंड को मानता है। शायद ये चीजें बिल्कुल गलत है लेकिन मुझे नहीं पता कि सच क्या है। जिसके बाद में सीनियर इनके घर पे शिफ्ट हो जाता है। टॉरिट अपने घर के अंदर पेंट करने वाली थी। ये दोनों लड़के आते हैं और इनसे बातचीत होने लगती है। मैग्ना बता देता है कि उसे आखिर किस पे शक है और साथ ही में जो टूरिट थी वो अपने बेटे यानी कि लॉरेट को डांटती है कि तुम पड़ोस वाले आदमी को इतना बुरी तरीके से क्यों मार के गए, वो तुम्हारे हेडफोन्स लौटा के गया है। जहाँ पे लॉरेट कहता है कि मॉम वो लौटा के नहीं गया, उसने चोरी करी है, हमारे घर के अंदर कल रात को वही आया था। जिसके बाद मैग्ना कहता है कि उससे पहले विडार आए थे जो कि हमारे घर में कुछ तो ढूंढ रहे थे। टूरिट जो थी वो पूरा पूरा उसका सपोर्ट करती है कि ऑलरेडी उसके पास इतना पैसा है, वो इतना नामी गिरामी आदमी है, उसके पास सब कुछ तो है, वो आखिर हमारे घर में आके चोरी क्यों करेगा। जहाँ पे दोनों ही बच्चे समझ जाते हैं कि टूरिट एक टाइम के अंदर विडार को बहुत ज्यादा पसंद किया करती थी। इसी वक्त इनके घर पे एरिक आ जाता है, यानी कि आइसोल्ड के फादर। वो मैग्ना के लिए अपनी बेटी आइसोल्ड का लैपटॉप लेके आए थे, क्योंकि अब उसकी बेटी का लैपटॉप किसी काम का नहीं था। हो सकता है शायद मैग्ना इसे इस्तेमाल कर ले तो एटलीस्ट वो यूज में तो आएगा। जिसके बाद में अब मैग्ना को देखते हैं जो कि आइसोल्ड के लैपटॉप के अंदर एक फाइल देखता है जो कि पूरी की पूरी जुटुअल फैमिली की बनी हुई थी कि आखिर उसकी जो फैक्ट्रीज है वो किस तरीके से काम करती है। जिसके बाद में सीन यहाँ रैन के ऊपर शिफ्ट हो जाता है। ये शाम का वक्त था। इस वक्त रैन आके विडार को बताती है कि अच्छा हुआ जो थेरेपिस्ट उसका फ्रेंड था, यानी कि स्कूल का थेरेपिस्ट जिसने मैग्ना के बारे में सब कुछ बता दिया। मैग्ना जो है वो प्रॉब्लम्स खड़ी करता ही जा रहा है, वो इन सारी चीजों को खुद से सॉल्व करना चाहता है। और साथ ही में जो तुम कल उसके घर के अंदर जाकर आए, क्या ये नॉर्मल बात थी? क्या तुम्हारी गाड़ी को कोई पहचानता नहीं होगा? क्या तुम्हारे कुत्ते को कोई पहचानता नहीं होगा? जो तुम दिन दहाड़े किसी के भी घर में चले जाओगे, इन चीजों का तुम्हें ध्यान रखना पड़ेगा। कहीं ना कहीं विडार की फैमिली इतने सालों से पुलिस वालों से बची हुई थी। हो सकता है कि मैग्ना या फिर वही नशेड़ी आदमी कहीं ना कहीं विडार के खिलाफ कोई गवाही दे दे, जिससे कि सबको पता चल जाए कि आइसोल की मौत के पीछे विडार है और बेमतलब के अंदर ही पुलिस वालों की नजरों में आ जाए। जिसके बाद में सीनियर स्कूल के ऊपर ही शिफ्ट हो जाता है। ग्रे इस वक्त अपना प्रोजेक्ट अकेले ही बना रही थी, तो यहाँ पे फियो उसके ऊपर लाइन मारने आ जाता है और कहता है कि मैग्ना कुछ करता भी है या नहीं करता है, तुम्हें उसके साथ में नहीं रहना चाहिए और मेरे साथ ड्राइव पे चलना चाहिए। जहाँ पे ग्रे बिल्कुल लीस्ट इंटरेस्टेड होके फियो को मना कर देती है कि वो मेरी हेल्प भी करता है और मुझे तुम्हारे साथ में जाने में कोई इंटरेस्ट नहीं है। कल रात मैंने देखा था कि तुम्हारे फादर ने तुम्हें बहुत बुरी तरीके से मारा था, जैसा कि गाइस हमने लास्ट एपिसोड में देखा था कि विडार ने फियो को बहुत बुरी तरीके से मारा था। और अभी यही बात कहीं ना कहीं ग्रे को भी फील हो रही थी कि तुम्हारे चेहरे पे एक निशान तक भी नहीं है। जहाँ पे फियो कहता है ये सारी चीजें तो होती रहती है। जिसके बाद फियो अब कहीं ना कहीं ग्रे के बहुत ज्यादा क्लोज आना चाहता था, इसी के कारण उसे बहुत हम्बली, बहुत एक जेंटलमैन के जैसे उसे प्रपोज करता है कि वो उसके साथ टाइम स्पेंड करना चाहता है और ग्रे को उसके साथ में लॉन्ग ड्राइव पे जाना चाहिए। ये दोनों बहुत अच्छे कपल बन सकते हैं। जिसके बाद में कहीं ना कहीं हम देख सकते हैं कि ग्रे पिघल गई थी और फियो के साथ में लॉन्ग ड्राइव पे चली जाती है। लेकिन जैसे ये दोनों गाड़ी स्टार्ट करने वाले थे कि पीछे यहाँ सेक्सा और साथ ही में लॉरेट भी आके बैठ जाते हैं। अब लॉरेट को तो वैसे ही बहुत शौक था इधर उधर घूमने का। जिसके बाद में सीनियर मैग्ना के ऊपर शिफ्ट हो जाता है, जो कि इस बार फिर से पुलिस स्टेशन के अंदर पहुंच गया था और वो पुलिस ऑफिसर को कहता है कि आपको एक बार फिर से चेक करना चाहिए कि आखिर आइसोल की डेथ कैसे हुई थी। ये पुलिस ऑफिसर बताती है कि वो एक पहाड़ी से टकरा गई थी। मैग्ना कहता है कि आप खुद बताइए, आसपास कोई पहाड़ी है ही नहीं। जहाँ पे पुलिस ऑफिसर कहती है कि हमें नहीं पता कि आखिर वो किस चीज से टकराई थी, लेकिन जब वो हमें मिली थी तो उसकी गर्दन टूटी हुई थी, साथ ही में खून भी निकल रहा था। मैग्ना बहुत फोर्स करता है उन्हें कि इस चीजों के बारे में अच्छे से पता लगाए, लेकिन ये पुलिस ऑफिसर अब कहीं ना कहीं मैग्ना को ही लपेटे में ले लेती है और बोलती है कि हम हर चीज का पता नहीं लगा सकते, ये बस एक एक्सीडेंट था क्योंकि ये पहाड़ी इलाका है। ऐसे तो हम ये भी कह सकते हैं कि तुम जब अपने घर से निकले थे तो तुम आधे घंटे के अंदर अपने घर पहुंच गए, जबकि पहाड़ी से तुम्हारा घर तकरीबन डेढ़ घंटे का है। अगर मैं इन्वेस्टिगेशन करूँ तो मैं तो इस चीज के ऊपर भी इन्वेस्टिगेशन कर सकती हूँ, लेकिन कुछ चीजें ऐसी होती है जिनके ऊपर इन्वेस्टिगेशन नहीं की जा सकती है। कहीं ना कहीं मैग्ना भी ये बात सुन के बहुत अजीब सा फील करने लगता है कि जैसे कल्प्रिट वही है, और साथ ही में उसे ये भी फील होता है कि हाँ सच में वो इतना तेज भागा कैसे। दूसरी तरफ सीन यहाँ वापस से इसी कार के अंदर शिफ्ट हो जाता है जिसमें ये चार लोग ड्राइव पे जा रहे थे। हमेशा की तरह अब लॉरेट से उसी के भाई के बारे में पूछा जाता है, मैग्ना के बारे में, जहाँ पे वो कहता है कि हाँ वो मंदबुद्धि है लेकिन बहुत ज्यादा ताकतवर है। अभी बस के गम में डूबा हुआ है और उसके बाद में ये लोग गाना वगैरह प्ले करने लगते हैं, जहाँ पे फियो वापस से वही एंशिएंट म्यूजिक प्ले कर देता है, जिसके बारे में ग्रे कहती है कि आखिर क्या तुम्हें ये लैंग्वेज समझ में भी आ रही है। तभी पीछे से सेक्सा कहती है कि हाँ ये एक एंशिएंट लैंग्वेज है। पहले तो लॉरेट बहुत तारीफ करता है, लेकिन बाद में इन दोनों से क्वेश्चन करता है कि एक सेकंड, तुम्हें कैसे पता कि एक एंशिएंट लैंग्वेज है, क्या तुम इसके बारे में जानते हो और क्या तुमने ये कभी सुनी हुई है? तो ये लोग बस बात पलट देते हैं, क्योंकि ये तो खैर इतने पुराने पुराने लोग हैं, जैसा कि अब तक हमें सीरीज में पता चलता जा रहा है, तो इन्हें तो एंशिएंट यानी कि पुरानी लैंग्वेजेस के बारे में अच्छे से पता होगा। तभी इनकी गाड़ी से एक चिड़िया आके टकरा जाती है और बेचारी जमीन पे गिर जाती है। तभी फियो और सेक्सा दोनों गाड़ी से बाहर निकलते हैं। कहीं ना कहीं फियो का कहना था कि तुम मेरी डेट में दखल अंदाजी करने के लिए क्यों आई हो, जबकि सेक्सा का कहना था कि मैं लॉरेट को इसलिए लाई हूँ ताकि हम मैग्ना के बारे में और ज्यादा चीजें जान सके। ये दोनों चिड़िया को देखते हैं जो कि अधमरी सी हो रखी थी, ना पूरी जिंदा थी ना पूरी मरी हुई थी, और सेक्सा उठा के सीधा खा जाती है। सीन जिसके बाद मैग्ना के ऊपर शिफ्ट होता है। अब जब उसे पता चल गया था कि वो बहुत तेज भागता है तो वो अपनी स्पीड को टेस्ट करने के लिए शहर में एक ऐसे पैसेज की तरफ पहुंच गया था जहाँ पे वो तेजी से भाग सकता था। सौ मीटर की दूरी थी, वो टाइमर सेट करता है और उसके बाद में बहुत तेज भागता है। सौ मीटर उसने लगभग छह सेकंड के अंदर पार कर लिए थे। ये चीज उसे बहुत ज्यादा अमेजिंग लग रही थी, इसी कारण वो अपना फोन स्टार्ट करता है और उसमें ये नई नई चीजें रिकॉर्ड कर देता है कि आज उसने एक और चीज एक्सप्लोर करी कि वो वर्ल्ड रिकॉर्ड से बस दो सेकंड पीछे है, लेकिन फिर भी इतना तेज भागना ये भी एक बहुत बड़ी बात थी। यहाँ पे हम एरिक को देखते हैं जिससे मिलने के लिए हॉस्पिटल की एक लेडी आई थी, जो कि एरिक को कहती है कि हमें तुमसे कुछ बात करनी है। असल के अंदर आइसोल्ड के कुछ कपड़े हैं जो कि उसने डेथ के वक्त पहने थे, क्या तुम चाहते हो कि मैं तुम्हें दे दूं? एरिक कहता है कि हाँ ठीक है दे देना, लेकिन ये लेडी कहती है कि लेकिन थोड़ा ध्यान से, उसके ऊपर कुछ ब्लड के निशान भी है और ये मुझे बताना जरूरी था, तुम सोच लो समझ लो और अगर तुम्हें जरूरत हो तो मुझे बता देना। एरिक बेचारा गम खा के वहाँ से चला जाता है। एरिक को उस वक्त कुछ समझ में नहीं आता और वो वहाँ से चला जाता है, जिसके बाद सीन यहाँ विडार के ऊपर शिफ्ट होता है और वो अपने हाथों से हैंड ग्लव्स उतार के एक डस्टबिन के अंदर फेंकता है और साफ पता चल रहा था कि ये जरूर कोई तो गड़बड़ करके आया है। इसी वक्त हम मैग्ना को देखते हैं जो कि फोन पे बात कर रहा था और उसका पूरा ध्यान फोन पे ही था। तभी एक तेजी से ट्रक आता है जो कि उसे उड़ा देता है। लग तो रहा था कि ऐसा विडार ने किया होगा, लेकिन विडार ने उस ट्रक वाले को पैसे नहीं दिए थे, बल्कि ये तो मैग्ना का अचानक एक्सीडेंट हो गया था। विडार बड़ा खुशी खुशी अपने घर पे आता है और हर किसी के सामने ग्लासेस रखने लगता है, ड्रिंक वगैरह बनाने लगता है और कहता है कि जो हमारे सामने मुसीबत आने वाली थी वो मुसीबत अपने आप ही हल हो गई है। मैग्ना जो कि बहुत बड़ी प्रॉब्लम खड़ी कर सकता था इस आइसोल्ड वाले केस के अंदर, वो अपने आप ही मर गया। एक ट्रक ने उसे कुचल दिया, पचास की स्पीड पे आ रहा था, वो पक्का जिंदा नहीं बचा होगा। इसका मतलब था कि फियो और सेक्सा यानी कि इसके बच्चों को पता चल गया है कि आइसोल्ड को इसके बाप ने यानी कि विडार ने मारा है। अब यहाँ पे सब अपनी अपनी गलतियां सुनाने लगते हैं कि आखिर किस किस ने क्या क्या गलतियां की है, क्योंकि फियो अपने ही बाप को सुना रहा था कि आपने आइसोल्ड को मारा, लेकिन मैंने अगर उसके मेमोरियल पे पी करी तो आपने मुझे मारा। जिसके बाद में सेक्सा जो कि लड़कियों से अपनी दोस्ती बढ़ा रही थी जैसे कि ग्रे से, उसके बाद में रैन जो कि प्रिंसिपल होके भी स्कूल के लड़कों के साथ में इंटीमेट हो रही थी, साथ ही में विडार जो कि इंसानों को मार रहा था। तो इन चारों को ये सारी हरकतें बंद करनी पड़ेगी। पहले एक टाइम था जब ये इंसानों से बहुत ज्यादा दूर रहा करते थे, तो अब इन्हें वापस से वही चीजें करनी पड़ेगी। अगर ये इंसानों के पास जाएंगे तो ऐसी गड़बड़ होती रहेगी, तो इन्हें कोशिश करनी है कि इन सारी चीजों को जल्द से जल्द बंद कर दिया जाए। अब यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज सेक्सा का क्वेश्चन था अपने फादर से कि आखिर आपने आइसोल्ड को मारा क्यों, क्या आप हंटिंग करने निकले थे, क्या आपको बलि देनी थी, या बस आपको जोश चढ़ा हुआ था किसी को मारने का। तब यहाँ पे विडार एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज रिवील करता है कि उनके काफी सारी इंपॉर्टेंट चीजें ऐसी थी, यानी कि कुछ सीक्रेट्स ऐसे थे जो कि आइसोल्ड ने देख लिए थे, इसी के कारण उसे मारना पड़ा। 1967 के अंदर ये लोग यहाँ पर आए थे, कह सकते हैं कि अब ये जाइंट्स है, भगवान है या शैतान है, जो भी है। 1967 के अंदर इनके पास कुछ ऐसा मटेरियल था जो इन्होंने ग्लेशियर्स के पीछे छुपा दिया था, लेकिन अब एडा के अंदर यानी कि शहर के अंदर इतनी ज्यादा गर्मी होने लगी है कि वो ग्लेशियर पिघलने लगे हैं। इवन जो इनके पास में जो टनल बनी हुई है वो तक भी विजिबल है, और अगर वो नॉर्मल इंसानों को दिख गई तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। आइसोल्ड को दिखी तो इन लोगों ने आइसोल्ड को मार दिया, लेकिन अब नॉर्मल इंसानों को वो चीजें नहीं दिखनी चाहिए। अब आखिर उस टनल के अंदर क्या होने वाला है ये गाइस आगे आने वाले एपिसोड्स में पता चलेगा। जिसके बाद में सीन यहाँ हॉस्पिटल के अंदर शिफ्ट हो जाता है। यहाँ पे मैग्ना का पूरा एक्सरे चल रहा था, लेकिन डॉक्टर और नर्स दोनों के दोनों ही हैरान थे कि पूरी बॉडी को स्कैन करने के बाद में भी इन्हें कुछ भी नहीं मिला। एक सिंगल कट, एक सिंगल हेयरलाइन फ्रैक्चर भी नहीं मिला। आखिर इतने बड़े ट्रक के नीचे कुचल जाने के बाद में तो मैग्ना का पूरा शरीर टूट जाना चाहिए था, लेकिन मैग्ना को आखिर हुआ क्यों नहीं कुछ? ये सच में एक मिरेकल है या फिर ये लड़का बहुत ज्यादा लकी हो सकता है, ऐसा क्या है किसी को कुछ नहीं पता। हम मैग्ना को देखते हैं जिसका सर काफी ज्यादा फट रहा था, क्या कह सकते हैं कि वो खुद को स्ट्रॉन्ग फील कर रहा था, उसके पूरे कपड़ों के चिथड़े उड़े हुए थे, लेकिन उसे कुछ भी नहीं हुआ था। यहाँ पे नर्स आती है और उसे आज का पूरा दिन रेस्ट करने के लिए कहती है और साथ ही में आइसोल्ड के कपड़े भी दे देती है। इस वक्त जब मैग्ना जा रहा था तभी हमें एक बॉडी आती हुई दिखती है और ये बॉडी उसी आदमी की थी। मैग्ना और उसके भाई ने सुबह सुबह मारा पीटा था, यानी कि विडार ने इस आदमी को जान से मार दिया जो कि शायद उसके खिलाफ सबूत दे सकता था। जिसके बाद में सीन मैग्ना के ऊपर शिफ्ट होता है जो कि इस वक्त अपने घर था और उसकी मॉम कहती है कि मैं हॉस्पिटल आई तब तक तो तुम जा चुके थे, मेरा बेटा कितना ज्यादा लकी और कितना ज्यादा स्ट्रॉन्ग है, आखिर तुम्हें कुछ भी नहीं हुआ, मुझे बहुत ज्यादा खुशी है और अगर तुम्हें कुछ हो जाता तो तुम खुद का ध्यान रखा करो। जिसके बाद में मैग्ना वापस अपने फोन के अंदर रिकॉर्ड करता है कि उसके पास में काफी सारी पावर्स आने लगी है, उसके सेंसेस बढ़ गए हैं, उसे टेस्ट ज्यादा बढ़ गया है, अब वो काफी सारी चीजों को स्मेल कर सकता है, वो दूर तक की चीजें सुन सकता है, उसकी बॉडी स्ट्रांग हो गई है, यानी कि काफी सारी चीजें जो कि उसकी बॉडी में चेंजेस लाती जा रही है। तभी वो आइसोल्ड के बैग को खोलता है जिसके अंदर आइसोल्ड के कपड़े थे और उसके अंदर से एक जैकेट निकालता है जिसके ऊपर खून की बूंदें थी और उसे कंटिन्यूअसली स्मेल करने लगता है और उसे बहुत अजीब तरीके की स्मेल आती है। सीन जिसके बाद में स्कूल के ऊपर शिफ्ट हो जाता है और इस वक्त सेक्सा जो थी बहुत लेट आई थी, लेकिन तब उसके होश उड़ जाते हैं जब वो मैग्ना को देखती है, क्योंकि कल तक तो इनके घर में सेलिब्रेशन हो रहा था कि मैग्ना मर गया है, लेकिन मैग्ना तो यहाँ पे बिल्कुल ठीक ठाक बैठा है। और उसके बाद में यहाँ टीचर जो थी वो पानी के ऊपर और पानी में रहने वाले फिशेस के ऊपर एक लेक्चर दे रही थी, लेकिन तभी यहाँ पे मैग्ना स्टार्ट हो जाता है कि काफी सारी फिशेस मर रही है और इस बार सेक्सा भड़क जाती है। पहली बात तो मैग्ना को देख के गुस्सा थी कि आखिर ये जिंदा क्यों है, और दूसरी बात कहती है कि मेरे घर की फैक्ट्रीज बिल्कुल ठीक है, उनके अंदर कोई भी प्रॉब्लम नहीं आई है, वो गवर्नमेंट की हर एक स्कीम को फॉलो करते हैं और जितनी बार भी कोई प्रॉब्लम आई है तो हमने उसका सॉल्यूशन दिया है, हर चीज का प्रॉब्लम तुम हमारी फैक्ट्रीज के ऊपर नहीं डाल सकती और अगर किसी को चेक करना है तो आ जाओ, मोस्ट वेलकम. बार बार में सब लोग उटुल फैमिली के फैक्ट्रीज को ही क्यों निशाना लगाते हैं, यानी कि सेक्सा ने सारे लोगों का मुंह बंद कर दिया था कि अगर किसी को प्रॉब्लम है तो आके सीधा मुझसे बात करे। क्लास खत्म होने के बाद में मैग्ना सीधा टीचर के पास में जाता है और उनसे इसी क्वेश्चन के बारे में पूछने लगता है कि ये बात तो आपको भी पता है कि शहर के अंदर कुछ तो गड़बड़ चल रहा है, जहाँ पे टीचर कहती है कि हाँ तुम कह तो रहे हो सही, लेकिन यहाँ पे ऐसी बहुत सारी चीजें हैं जिनके बारे में बात नहीं की जा सकती है, बड़े बड़े लोग हैं वो इन चीजों को बंद करवा सकते हैं और हम इस बारे में बात ना ही करें तो ही ठीक होगा। जिसके बाद में मैग्ना ब्लड के बारे में पूछता है कि गीला ब्लड कैसे स्मेल करता है और क्या सूखे ब्लड को टेस्ट किया जा सकता है, जहाँ पे इसकी टीचर कहती है हाँ किया तो जा सकता है, लेकिन हुआ क्या। असल के अंदर यहाँ पे पीछे खड़े होकर ग्रे सारी चीजें सुन रही थी और मैग्ना यहाँ अपनी टीचर से हेल्प करने के लिए कहता है कि क्या आप मेरी हेल्प कर सकती है उस ब्लड को टेस्ट करने में। जिसके बाद हम देखते हैं कि ग्रे अब यहाँ पे मैग्ना के घर पे आई थी वैसे तो पढ़ाई करने के लिए, लेकिन उसे बहुत ज्यादा क्यूरियोसिटी हो रही थी, इसी के कारण वो मैग्ना से पूछ लेती है कि आखिर तुम टीचर से ब्लड के बारे में क्यों पूछ रहे थे। तब मैग्ना आइसोल्ड का जैकेट निकालता है और उसके बाद में उसे कहता है कि देखो मुझे बहुत अलग तरीके की स्मेल आ रही है, एक सूखा हुआ ब्लड होता है और एक होता है रिसेंट वाला ब्लड। जिसके बाद में वो ग्रे को आइसोल के जैकेट को स्मेल करने के लिए कहता है, लेकिन ग्रे को दो स्मेल आती ही नहीं है, बल्कि सिर्फ और सिर्फ सिंगल स्मेल आती है। अब खैर मैग्ना के पास में सुपर पावर्स थी, ग्रे के पास थोड़ी ना थी, इसी के कारण उसे कुछ स्मेल आती नहीं है और साथ ही में बहुत अनकंफर्टेबल भी फील करती है। इसी के कारण फिर वो यहाँ से चली जाती है, ज्यादा बातचीत करती ही नहीं है, क्योंकि मैग्ना उसे बता चुका था कि उसे आइसोल्ड के लिए बहुत बुरा लग रहा है, जबकि ग्रे उसे कहती है कि फ्रेंड तो तुम्हारी मैं भी हूँ, लेकिन तुम उसे इतना ज्यादा अटैच क्यों हो। सीन जिसके बाद में कैफे के अंदर शिफ्ट हो जाता है। अब यहाँ पे एक लड़की थी जो स्कूल की स्टूडेंट थी और साथ ही में काम भी किया करती थी, तो वो इन सारे बच्चों को फ्री के अंदर ट्रीट दिया करती थी। अब सारे बच्चे यहाँ पे एक साथ बैठे थे, पंचायती कर रहे थे और तभी सारी बातें घूम के ग्रे के ऊपर आ जाती है। सब उसके बॉयफ्रेंड के बारे में जानने के लिए बहुत ज्यादा इंटरेस्टेड थे कि आखिर उसके कितने रिलेशन रहे हुए हैं, लेकिन आखिर में बात यहाँ खत्म होती है कि जो ग्रे है उसके बॉयफ्रेंड थे, लेकिन वो अभी तक भी वर्जिन है। ये बात सुन के सारे के सारे लोग बहुत ज्यादा शॉक में चले जाते हैं और इस चीज को रिवील सेक्सा ने किया था। असल के अंदर ग्रे ने ही सेक्सा को बताया था उसकी पूरी लाइफ के बारे में और सेक्सा ने ये बात सारे बच्चों के सामने कह दी। इस बात से ग्रे को बहुत ज्यादा बुरा लगता है, वो बहुत ज्यादा एम्बेरस फील करती है और वहां से चली जाती है और यहाँ से वो सीधा एक पार्लर के अंदर पहुंचती है। पता चलता है कि वो ग्रे का फैमिली पार्लर था, उसकी मॉम यहाँ पे काम करती है और उसके फादर अंदर बैठ के ड्रिंक कर रहे थे। ग्रे मना करती है कि आखिर आप ऐसा क्यों कर रहे हैं, जहाँ पे उसके फादर बताते हैं कि इंश्योरेंस कंपनी ने मना कर दिया कि वो मेरा क्लेम पास नहीं कर सकते। असल के अंदर ग्रे के फादर जुटुल फैमिली के फैक्ट्री के अंदर काम किया करते थे, इस चक्कर के अंदर उनके लंग्स खराब हो गए हैं और जो इंश्योरेंस कंपनी है उसने इंश्योरेंस देने से मना कर दिया कि उनके लंग्स फैक्ट्री में काम करने से खराब नहीं हुए हैं। इसका मतलब है कि ग्रे के फादर की उम्र बहुत ही ज्यादा कम है, वो जल्दी मर जाएंगे और इस चीज से ग्रे काफी ज्यादा परेशान थी और उनके पास जाके रोने भी लगती है। अब जो है मैग्ना को कुछ भी नहीं हुआ था, इस चक्कर में जुटुल फैमिली बहुत ज्यादा परेशान थी। इसी के कारण विडार अपनी वाइफ रेन को आके बताता है कि एक नॉर्मल आदमी इतने बड़े ट्रक से कुचल के मर सकता है, लेकिन उसे कुछ भी नहीं हुआ, आखिर वो है क्या चीज। जहाँ पे रेन कहती है कि आज रात हम सारी चीजें पता लगा लेंगे। जिसके बाद में सीन यहाँ मैग्ना के घर पे शिफ्ट हो जाता है। टूरेट यहाँ अपना काम कर रही थी और मैग्ना यहाँ पे घर को पेंट कर रहा था। जिस वक्त लॉरेट आता है और मैग्ना को कहता है कि आज रात हमें एक इन्विटेशन है, तो मैग्ना कहता है कि अच्छा उन लोगों ने हमें क्यों बुलाया है, तो लॉरेट कहता है कि वो मेरे दोस्त बन गए हैं यार, इसीलिए हमें डिनर पे बुलाया है। टूरेट कहती है कि उनका घर इस शहर का सबसे बड़ा और सबसे सुंदर घर है, तुम लोगों को तो वहाँ जाना ही चाहिए। जिसके बाद में रात होने पे मैग्ना और लॉरेट दोनों ही जुटुल फैमिली के घर पे चले जाते हैं। यहाँ ये सारे के सारे लोग इन दोनों का welcome करने के लिए पहले से ही रेडी थे। जिसके बाद इन्हें अंदर बुलाया जाता है और साथ ही में डिनर टेबल पे स्टार्टिंग में ही बैठा दिया जाता है। इनके लिए काफी सारी अच्छी से अच्छी चीजें बनाई गई थी जो कि इन दोनों ने शायद तक ही आज से पहले कभी खाई होगी। बातों ही बातों में ये सारी इधर उधर की बातें करते हैं, मैग्ना के बारे में चीजें पूछताछ करने लगते हैं, लॉरेट से बातें करते हैं और साथ ही में उसे भर भर के पिलाते हैं ताकि वो नशे के अंदर कुछ तो उगले कि आखिर वो क्या चीज है। लेकिन मैग्ना था कि उसे कुछ भी फर्क नहीं पड़ रहा था। अब जब डिनर खत्म हो गया था तो उसके बाद में भी वो बिल्कुल नॉर्मली खड़ा था, जिसके बाद अब ड्रिंक टाइम था। सेक्सा मैग्ना को नशे में डालने के लिए उसे अच्छे खासे शॉट्स पिलाती जाती है, लेकिन तब भी मैग्ना को कुछ नहीं होता। तभी यहाँ पे विडार आता है और कहता है कि ये तो बच्चों की चीजें है, आओ तुम्हें कुछ इंपॉर्टेंट चीज पिलाता हूँ। ये है सबसे एंशिएंट ड्रिंक जो कि वाइकिंग्स के टाइम पे पी जाती थी। उस वक्त जाइंट्स, गॉड वगैरह सारे लोग इसे पीते थे। ये उस वक्त की हमारे पास है, इसे झेलना हर किसी के बस की बात नहीं है, तो अगर तुम पी पाओ तो बस सोच समझ के पीना। और उसके बाद में ये मैग्ना को दे दी जाती है। मैग्ना उसे बड़े आराम से पी जाता है। जुटुअल फैमिली सोचने लग जाती है कि नॉर्मल इंसान तो इस चीज को हैंडल भी नहीं कर सकता था, आखिर मैग्ना इसे कैसे पी गया। जिसके बाद में सीनिया टूरिट के घर पे शिफ्ट हो जाता है। ग्रे मैग्ना से मिलने के लिए आई थी, लेकिन टूरिट से बताती है कि तुम सब लोग तो पार्टी करने वाले थे ना, मुझे तो लगा तुम भी पार्टी में होगी। यानी कि ग्रे को पता चलता है कि फियो और सेक्सा ने मिलकर एक पार्टी रखी थी जिसके अंदर उसे नहीं बुलाया गया और मैग्ना और लॉरिट दोनों ही उसी पार्टी के अंदर है। वो वहां से बस चली जाती है। जिसके बाद में सीनिया वापस से मैग्ना के ऊपर शिफ्ट हो जाता है। हर कोई यहाँ पे डांस कर रहा था, लेकिन अब लग रहा था कि जैसे मैग्ना के पैर थोड़े बहुत लड़खड़ाने लगे हैं। म्यूजिक भी उसी तरीके का बज रहा था जैसे कि हमेशा बजता है, और कहीं ना कहीं मैग्ना को प्रीवियस बहुत सारी चीजें समझ में आने लगती है, फ्लैशबैक्स आने लगते हैं और सीधा जंप करता है और उसके बाद में बिल्कुल जानवरों के जैसे डांस करने लगता है। अब वो डांस कर रहा था, खुद की पावर्स बाहर निकाल रहा था, कुछ पता नहीं चलता। रैन को अभी भी मैग्ना की पावर्स को बाहर निकालना ही था, इसी के कारण वो उसे कहती है कि चलो आओ थोड़ा गेम खेला जाए, तुम्हारी पावर्स देखी जाए कि आखिर तुम कितनी ज्यादा स्ट्रांग हो। वो उसे पंजा लड़ाने के लिए बिठा देती है। रैन को पहले मजाक लगता है कि वो उसकी प्रिंसिपल है और ऊपर से एक लेडी है, मैग्ना ठहरा इतना ज्यादा स्ट्रॉन्ग, रैन को तो वो एक सेकंड में हरा देगी, लेकिन रैन तो एक इंसान थी ही नहीं। जिसके बाद ये दोनों अपना हाथ लड़ाना शुरू करते हैं। मैग्ना के होश उड़ चुके थे क्योंकि वो पहली बार खुद भी इतनी भयंकर वाली पावर महसूस कर पा रहा था। सारे लोग खड़े हो जाते हैं और इन दोनों के बैटल को बस देखते ही जाते हैं। मैग्ना बहुत ज्यादा पावर्स का इस्तेमाल कर रहा था, ऐसा लग रहा था कि जैसे उसके बाइसेप्स फट ही जाएंगे, और रैन जो थी वो भी बहुत भयंकर वाली पावर्स का इस्तेमाल कर रही थी। एक वक्त ऐसा आता है जब मैग्ना रैन से पूछता है आखिर तुम कौन हो, और रैन मैग्ना से पूछती है कि आखिर तुम कौन हो। तभी यहाँ पे रैन अपने असली रूप में आ जाती है और मैग्ना पहली बार रैन को देखता है जो कि एक भूतनी से ज्यादा और कुछ भी नहीं लग रही थी। हालांकि गाइस मुझे लग रहा था कि अगर ये कोई डीमन या फिर अगर कोई टाइटन्स है तो इनका बॉडी स्ट्रक्चर कुछ और होना चाहिए था, लेकिन यहाँ पे सिर्फ एक बूढ़ी औरत को बना रखा था रैन को। लेकिन खैर मैग्ना उसी को देख के बहुत बुरी तरीके से डर गया था और इसी मौके का फायदा उठा के रैन मैग्ना से जीत जाती है और उस टेबल को आधा आधा तोड़ देती है। जिसके बाद में मैग्ना सीधा अपना फेस वॉश करने चला जाता है क्योंकि उसे लगता है कि कुछ तो बहुत ज्यादा गड़बड़ है, उसे यहाँ से चले जाना चाहिए। उसे नशे भी हो रहे थे। तभी वो जब शीशे के अंदर खुद को देखता है तो वो बिल्कुल बदला हुआ था, उसका पूरा चेहरा बदला हुआ था, चेहरे पे दाढ़ी उगी हुई थी और गाइस ये बिल्कुल सिमिलर थॉर के जैसा लग रहा था और वो खुद भी एक बार के लिए डर जाता है। और इसी के साथ में गाइस ये एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। तो क्या मैग्ना सच में कोई थॉर का पुराना वंशज हो सकता है या फिर उसके अंदर पावर्स आ सकती है, और ये जुटुअल फैमिली आखिर कौन है, ये सारी चीजें गाइस हमें आगे आने वाले एपिसोड्स में पता चलती जाएगी। तो चलिए फिर मिलते हैं आप सभी लोगों से अगले एपिसोड में, तब तक के लिए टाटा।